Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, अगर आप भी यूपी पॉलिटेक्निक इवेंट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बेहद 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 इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि डियर स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो के माध्यम से एग्जामिनेशन से रिलेटेड आपके माइंड में जितने भी क्वेश्चंस उठ रहे हैं उन सब का आंसर मैं आपको प्रोवाइड कराने वाला हूँ। डियर स्टूडेंट्स, आपको पता है कि आपका एग्जाम जुलाई के लास्ट वीक में होने वाला था, लेकिन वो एग्जाम पोस्टपोन हो चुका है और कब होगा ये भी पूर्ण रूप से कंफर्म नहीं हो पा रहा है। कई सारे बच्चे लगातार ये सोच रहे हैं कि हमारा प्रमोशन होगा या हमारा एग्जाम होगा और इस सिचुएशन में हमारी पढ़ाई नहीं हो पा रही है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हर एक प्रकार के डाउट को विद प्रूफ आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, इसलिए डियर स्टूडेंट्स वीडियो को कंप्लीट जरूर से जरूर देख लीजिएगा। जैसा कि आप थंबनेल पर देख पा रहे होंगे डियर स्टूडेंट्स, मैंने लिखा है क्यों Cancel हुए एग्जाम, अगस्त में होगा या नहीं, तुरंत जानना है आपको विद प्रूफ। और ये ट्रिपल पी का क्या मतलब है, इसी ट्रिपल पी के कारण ही आपका एग्जाम Cancel हो रहा है। आइए डियर स्टूडेंट्स आपको कंप्लीट समझाते हैं कि किस तरीके से क्या रीजन है, क्यों आपका एग्जाम बार बार पोस्टपोन हो रहा है, क्या आपका एग्जाम हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, सारी बातें इसी ट्रिपल पी पर ही डिपेंड करती हैं। डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि इस ट्रिपल पी का मतलब होता क्या है। डियर स्टूडेंट्स, ट्रिपल पी का मतलब होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। क्या मतलब होता है? Public private partnership. Dear student, जैसा कि आपको पता है कि आपका एग्जाम ऑनलाइन होने वाला था, तो आपकी संस्था जो है वो ऑनलाइन एग्जाम आपका नहीं करा सकती है। उसके लिए उसको प्राइवेट कंपनियों के साथ पार्टनरशिप करनी थी, अर्थात वो कंपनियां सॉफ्टवेयर कंपनियां थीं। अगर वो सॉफ्टवेयर कंपनियों के साथ पार्टनरशिप करके आपका एग्जाम कराएं तभी वो एग्जाम करा सकती थी। तो उसके लिए क्या हुआ कि हमारी जो संस्था है, हमारे जो संस्थान है, उन्होंने प्राइवेट कंपनियों से पार्टनरशिप करने का प्रयास किया, लेकिन उसमें से कई सारी कंपनियां ऐसी हैं, कई सारी का मतलब मैक्सिमम कंपनियां ऐसी हैं जो पार्टनरशिप के लिए तैयार नहीं हो पा रही हैं। इसी कारण से हमारा एग्जाम नहीं हो पा रहा है। आइए डियर स्टूडेंट विद प्रूफ आपको समझाने का प्रयास करते हैं। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कंप्लीट वीडियो देखिएगा, सारी चीज़ों को अच्छे से समझने का प्रयास करिएगा। डियर स्टूडेंट्स, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा डियर स्टूडेंट्स लिखा है PPP मॉडल के तहत संचालित किए जाने हैं 16 आईटीआई और 15 पॉलिटेक्निक। PPP का मतलब क्या है डियर स्टूडेंट्स, आपको समझ में आ गया, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। मीन्स हमारा जो कॉलेज है वो सॉफ्टवेयर कंपनी के साथ पार्टनरशिप करके इस प्रोग्राम को एक निश्चित दिशा प्रदान करे और हमारा एग्जाम कराए। इसी के तहत हमारा एग्जाम होने वाला था, क्योंकि पॉलिटेक्निक संस्थानों के पास खुद का सॉफ्टवेयर नहीं है, उन्हें प्राइवेट कंपनियों के हेल्प की ज़रूरत थी। अब देखो क्या हो रहा है इसमें, आप देख पा रहे हो डियर स्टूडेंट्स में लिखा है 21 संस्थानों को नहीं मिली संचालक कंपनियां। ध्यान दो डियर स्टूडेंट्स, अभी तक चूंकि आपका एग्जाम 22 जुलाई से होने वाला था, लेकिन 22 जुलाई के पहले 21 संस्थानों को संचालक कंपनियाँ नहीं मिली। मीन्स कोई भी सॉफ्टवेयर कंपनी एग्जाम कराने के लिए तैयार नहीं हुई, इसीलिए आपका डियर स्टूडेंट्स एग्जाम क्या हो गया, पोस्टपोन हो गया। अब इसकी क्या संभावना है कि आगे कंपनियाँ तैयार होंगी या नहीं, वो सामने इसमें पेपर में लिखा हुआ है। आपके प्राविधिक शिक्षा परिषद के जो निदेशक हैं वो खुद क्या बात बोल रहे हैं, आइए मैं आपको यहाँ पे सिखाता हूँ, दिखाता हूँ, समझाता हूँ। डियर स्टूडेंट देख पा रहे होंगे लिखा हुआ प्रदेश में पॉलिटेक्निक और आईटीआई संस्थानों को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप PPP मॉडल पर संचालित करने की योजना सफल होती नजर नहीं आ रही है, सफल होती नहीं नजर आ रही है। 31 में से 21 संस्थानों को अभी तक संचालक कंपनियाँ नहीं मिल सकी हैं। कुल कितने संस्थान हैं बच्चों? 31 संस्थान हैं, 31 संस्थान हैं, जिसमें से अभी तक 21 संस्थानों को प्राइवेट कंपनियाँ नहीं मिल पाई हैं जो उनका एग्जाम करा सकें। मीन्स बहुत ही खराब कंडीशन है। देखो डियर स्टूडेंट्स क्या लिखा हुआ है, पहले चरण में 16 राजकीय आईटीआई और 15 राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थाओं को PPP मॉडल पर विकसित किया जाना था। पहली निविदा पूरी होने के बाद 5 राजकीय पॉलिटेक्निक और 5 राजकीय आईटीआई संस्थानों को ही खरीदार मिल पाए थे। 11 आईटीआई और 10 पॉलिटेक्निक का संचालन करने में किसी कंपनी ने रुचि नहीं दिखाई। निदेशक प्राविधिक शिक्षा मनोज कुमार ने बताया कि जिन संस्थानों को संचालित करने के लिए निविदाकर्ता नहीं मिले हैं, उन संस्थानों के लिए दोबारा टेंडर प्रक्रिया शुरू कराई जाएगी। अब बात यह हो रही है डियर स्टूडेंट्स की कंपनियाँ एग्जाम कराने के लिए तैयार क्यों नहीं हो रही हैं, क्या उनका उसमें कुछ प्रॉफिट नहीं? सोचो 15 कंपनियों के लिए टेंडर दिया गया था, 15 कॉलेजों के लिए टेंडर दिया गया था पॉलिटेक्निक के लिए, जिसमें से केवल 5 को मिली हैं, बाकी 10 को नहीं मिली हैं। कहने का मतलब केवल 33% ही चांस है एग्जाम होने का। भाई जब तक जब तक कंपनियां नहीं मिलेंगी तब तक एग्जाम कैसे होगा, क्योंकि पॉलिटेक्निक संस्थान खुद से एग्जाम नहीं करा पाएगा। बात करते हैं कि क्यों कंपनियाँ पार्टनरशिप करने के लिए तैयार नहीं हो रही हैं। उसमें का सबसे पहला रीजन डियर स्टूडेंट्स, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूरा जरूर से जरूर सुन लीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, उसमें का पहला रीजन ये है कि पॉलिटेक्निक संस्थान में पढ़ने वाले ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है रूरल एरिया से, मींस ग्रामीण इलाके से बिलोंग करते हैं डियर स्टूडेंट्स, वहाँ पर नेटवर्क का इशू होता है। तो अगर कंपनियाँ पार्टनरशिप के लिए तैयार होती हैं, सॉफ्टवेयर कंपनियों की पूरी जिम्मेदारी होती है कि उनका एग्जाम सफलतापूर्वक करा सकें, जिसमें बहुत ही ज़्यादा समस्याएं आने की संभावना है। पहला कारण ये है कि कंपनियाँ जो हैं वो पार्टनरशिप के लिए तैयार नहीं हो पा रही हैं। आगे बढ़ते हैं और डियर स्टूडेंट देखते हैं क्या लिखा हुआ है।
ऊपर भी आप देख पा रहे हैं केवल 10 संस्थानों के लिए आगे आई कंपनियां, अब दोबारा शुरू होगी टेंडर प्रक्रिया, इसलिए कंपनियां नहीं दिखा रही हैं रुचि। कंपनियां रुचि क्यों नहीं दिखा रही हैं, देखिए इसके बारे में कहा जा रहा है कि PPP मॉडल के तहत पॉलिटेक्निक और आईटीआई संस्थानों को संचालित करने में कंपनियों को रुचि न दिखाने का मुख्य कारण कम मुनाफा है। इस संस्थानों में 60 प्रतिशत सीटों पर सरकारी फीस में दाखिला लेना होगा, बची सीटों पर भी निजी संस्थानें जितनी फीस जितनी फीस ही लेनी होगी। साथ ही कंपनी संस्थान या परिसर का किसी अन्य काम के लिए उपयोग नहीं कर सकेगी। ऐसे में कंपनियों को यह मुनाफे का सौदा नहीं लग रहा है। समझ रहे हो डियर स्टूडेंट्स कि सरकारी कॉलेज में जो फीस है वो केवल और केवल चार सौ बीस रुपये है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था। तो कंपनियों को लग रहा है कि इतने कम पैसे में हम एग्ज़ाम अगर कराते हैं तो हमारे लिए ये मुनाफा मुनाफे का सौदा नहीं होगा। साथ ही साथ मैं इस सॉफ्टवेयर को दोबारा फिर से नहीं यूज़ कर पाऊंगा, इसीलिए कंपनियां सामने नहीं आ रही हैं। आगे देखिए डियर स्टूडेंट्स क्या कह रहा है, एक कंपनी ने संस्थान संस्थान मिलने के बाद पीछे खींचे हाथ, मतलब ऐसी सिचुएशन है कि संस्थान से मिल करके भी वो लोग मना कर दे रहे हैं। स्वाधीन नाम की एक कंपनी ने राजकीय आईटीआई राजा तालाब वाराणसी और राजकीय पॉलिटेक्निक देवबंद के संचालन के लिए सहमति जताई थी। कार्यवाही के अंतिम चरण में कंपनी के प्रतिनिधि ने प्राविधिक शिक्षा निदेशालय आकर एग्रीमेंट करने से इनकार कर दिया। कहने का मतलब यह है डियर स्टूडेंट्स, प्रत्येक आदमी ये चाहता है कि हमारा मुनाफा हो और कंपनियों को इसमें अपना फ़ायदा नहीं दिख रहा है, इसलिए वो इस PPP प्रोग्राम में पार्टनरशिप नहीं बनना चाहती हैं, उसमें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहती हैं। इसी कारण से आपका एग्ज़ाम बार बार पोस्टपोन हो रहा है, बार बार आगे की तरफ बढ़ रहा है। इनमें कंपनियों में नहीं दिखाई रुचि, देखो इनमें कंपनियों में नहीं दिखाई रुचि। राजकीय पॉलिटेक्निक देवनंद, एमपीआईटीआई गोंडा, राजकीय महिला पॉलिटेक्निक गोंडा, राजकीय महिला पॉलिटेक्निक परगना चौरासी, राजकीय पॉलिटेक्निक महिला कन्नौज, राजकीय महिला पॉलिटेक्निक बहराइच, राजकीय पॉलिटेक्निक बांसडीह बल, बलिया, मतलब ये सारे जो आपको लिस्ट यहाँ पर दिख रही हैं, इन सारे कॉलेज में किसी भी कंपनी ने अपनी रुचि ही नहीं दिखाई, वो इनसे जाकर के बातचीत भी नहीं की कि हम हाँ हम एग्ज़ाम कराएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से जो कंक्लूजन निकल रहा है वो यही निकल रहा है कि आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन क्यों हुआ। वो बीटीई नहीं चाहता है कि आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन हो। बीटीई मजबूर है कि वो खुद से एग्ज़ाम नहीं करा सकता है, उसको एग्ज़ाम कराने के लिए PPP पैटर्न का पैटर्न को फॉलो करना है। उसको आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम कराने के लिए सॉफ्टवेयर कंपनियों की आवश्यकता है और सॉफ्टवेयर कंपनियां बिल्कुल नहीं पार्टनरशिप करना चाहती हैं, बिल्कुल नहीं जुड़ना चाहती हैं, क्योंकि उनको अपना उसमें बहुत ही कम मुनाफा दिख रहा है। ये चीज़ें आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी तरीके से स्पष्ट हो गई होंगी। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें ऑनलाइन एग्ज़ाम की, तो जहाँ तक मेरा ओपिनियन हो रहा है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम कराना यूपी पॉलिटेक्निक के लिए, यूपी बीटीई की तरफ के लिए बहुत ही ज़्यादा कठिन होने वाला है। या तो वो फीस बढ़ाएं और ज़्यादा पेमेंट दे कंपनियों को, तब हो सकता है कि वो ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए तैयार हो जाएं। अभी तो पहले सिक्स्थ सेमेस्टर की ही व्यवस्था नहीं हो पा रही है, तो बाकी सारे बच्चों का एग्ज़ाम कैसे होगा, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और इस वीडियो के माध्यम से शायद आपको भी काफ़ी हद तक आइडिया लग गया होगा कि हंड्रेड परसेंट तो हम ये नहीं कह सकते हैं, लेकिन बहुत कम चांस है कि आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम संपन्न हो पाएगा। ऐसा पॉसिबल है कि हो सकता है कि कोविड नाइन्टीन की जो कंडीशन है, जो सिचुएशन है, थोड़ी सी नॉर्मल हो, इन that case आपका ऑफलाइन एग्ज़ाम हो जाए, वही बेस्ट होगा। बाकी इतनी कम फीस में ऑनलाइन एग्ज़ाम कराना पॉसिबल नहीं होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको स्पष्ट रूप से यह बताने का प्रयास किया है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन क्यों हुआ, उसके पीछे का क्या रीज़न है, और इससे आप लोग खुद ब खुद अंदाज़ा लगा पाएंगे कि आपके एग्ज़ाम होने के चांस कितने ज़्यादा हैं। लेकिन फिर भी इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों से मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो भी है, हर एक चीज़ को हम जानते रहें, समझते रहें, उसके बावजूद अपनी पढ़ाई को ब्रेक ना करें, अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखते करते रहें, जिससे आगामी समय में अगर ऑफलाइन एग्ज़ाम होता या ऑनलाइन एग्ज़ाम होता या कोई और ऑप्शन आता है तो हमारे लिए किसी प्रकार का कोई व्यवधान उत्पन्न ना हो। आप लोगों के डिमांड पर, आप लोगों के कहने पर मैंने सफलता सीरीज को क्लोज नहीं किया है। अभी 8 पीएम पर आपको सफलता सीरीज का लेक्चर भी मिलेगा, उसको आप लोग जरूर से जरूर देखिए। अगर ये वीडियो आप लोगों को डियर स्टूडेंट्स पसंद आया है तो दिल खोल करके इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर से जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है, काफ़ी ज़्यादा स्टडी किया है, तब जा करके इस कंक्लूजन पर मैं पहुँच पाया हूँ। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं 8 पीएम पर सफलता सीरीज के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।